मुझे अंदेशा नहीं था कि पंडित रामा कृष्ण इतनी आसानी से हार मान जाएगा मुझे कृष्ण देवराई को उल्जाने के लिए भेजा है यहीं वोका है मैं पंडित रामा कृष्ण को उक्साता हूँ कि वो कृष्ण देवराई को चुनोती स्विकार करने के लिए मजबूर कर दे पंडित रामा कृष्णा, पैसे मैंने ये चिनोती महराज को दी थी, आप तो हार गए, पर अगर महराज चाहे तो एक बार आजमाईश कर सकते हैं, आप महराज को जाके कहें कि वो इस चिनोती को मुकम्मल करें सिराज महराज को ये चिनोती पूर्ण करनी होती, तो मुझे इसे पूर्ण करने का आदेश देते ही क्यूँ, सोच लिजे पंडित रामा कृष्णा, आपके पास एक मोका और है, आप सत्य कहरें, धन्यवाज सिराज महराज, मैं एक बार पुने प्रयास करूँगा, अब आग गुंडप्पा, भोजन अवकाश हुआ है, भोजन ग्रहन नहीं करोगे, सावधान गुंडप्पा, यहां से नीचे मत उतरना, यह साब तुम्हें काट लेंगे, अत्यन्थी स्वादिश्ट भोजन है, अपने आँखों से देख लीजिए, पंडित रामा किष्णा, आपके पती की रक्षा करने के स्थान पर, कोईले की बोरी बेशनी की चुनोती पूर्ण करने में लगे हैं, इनका दिया ओव वचन मिठ्या है मिठ्या, इन्हें आपकी और आपके परिवार की, कोई चिंता नहीं है, पंडित रामा क्रिष्णा, आपने दो हमारा परोसा तोड़ दिया, हमें कितनी आशा थी आपसे, अब क्या करूं, मैं कहां जाओं? देवी जी, आपके अश्रूओं का इन पंडित रामा क्रिष्णा पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, इन्हें व्यर्थ मत कीजिए, पंडित रामा क्रिष्णा, कोई उपाय सोचा आपने आदिनाद की रक्षा करने का? आशा करते हैं, आप अपना वचन भूले नहीं होंगे, कि यदि आदिनाद को मृत्यू दंड मिल गया, तो आप अपना अश्र दिगज का पद त्याग देंगे, आपके वचन के साक्षी है हम, जो आपने हमारे समक्ष, अपनी अम्मा की सबत लेकर इन देवी जी को दिया देखिए देवी, मैंने केवल आप कोई नहीं, आपके पती आदिनाद को भी वचन दिया है, और मैं अपने वचन की पूर्ती अवश्य करूँगा, आप निश्चिंत रहें, उन्हें मृत्यू दंड मिलने में अभी भी एक दिवस बाकी है पंदित रामा कुष्णा हम भी देखते हैं, कैसे अपने वचन की पूर्ती करते हो तौं कैसे करेगा अपने वचन की पूर्ती, तेरे पास एक नहीं, दो चुनातिया हैं, उन्हें कैसे पुरा कर पाएगा अपने विष्वास से विश्वास से हां बंदू मुझे विश्वास है कि मैं अपने दोनों चुनोतियों को अवश्य पूर्ण करूंगा नहीं कि कैसे करूंगा यामा तनाब के कारण अबहर्ती तो नहां माले गई कैसी बाते कर रहे है तू अचूना गटू okay कि या तलू इन चाब से कैसे थुद कला पाओ अगल मैं इस कालिया में असफ लोगा तो गुलुवल मुझे गुलु कुलुच से निकाल देंगे ये इश्वल जाइता कलो गुंडपे जाब भीतर से गुरु लेकर आ जामा तुझे कीले को देखकर गुरु खालेगा मनो गया चुपकर खान्या नहीं है मुझे तू लेकर तो आ फिर चमतकार देखना लामा तुझ भी तो नहीं हुआ होगा तो दिक्षा करें लामा तुझे लिए यह अरना थी गुल के लालत में तीटी को बला अद तीटी ने कीले को बगा दिया हम अब समझा अन्य बात लामा मेले मितल गुलोजी कल मैं क्याली अवश्य बना दूगा आज का साला दिन चापो को बगाने में तला गया अगर कल तक क्यारी नहीं बनी तो चुप चाप अपने घर लोट जाना और दुबारा इस गुरकुल में कतम भी मत रखना जो आग्या गुलोजी गुलोजी मेले खाने का पातल है कल भी आपके लिए बोजन लाना है ना लानाम गुरुवर लानाम गुलोजी मंदित रामकिष्णा कोई उपाय सोचा आपने आदी नाद की रक्षा करने का मत भूले यदि आदी नाद को मृत्य दंड मिल गया तो आप अपना अश्ट दिगज का पद त्याग देंगे मैं आपने वच्चों की शपत लेती हूँ कि जिस दिन मेरे पती को मृत्य दंड दिया जाएगा उस दिन आपकी इसी चौकट पे मैं अपने वच्चों के साथ प्रान त्याग दूँगी और हमारी मृत्यों की जिनमेदार आप होंगे दूद में मक्खी गिर गई तो तू क्या दूद पेग देगा तुझे ग्यात नहीं दूद कितना महेंगा हो गया आपको महाराज ने अश्ट दिगजबत से नवाजा है मैं तो पहली कह रहा था कि हार माननो पनित्रमकृष्णा अम्मा अश्ट रहे हैं अम्मा गुंडपा गुरुकुल से आते ही जस्वाय में भोजिन ग्रहन करने क्यों जाता है लाम साओड़ या लामा बहलती हो गया कुछ नहीं गुंडपे बस ऐसे ही तू बता गुरुकुल में तेरा दिन कैसा रहा बहुत अच्छा गुलवल भी बहुत अच्छे बाकी चातलो के अपिक्षा मुझ पर अधिक ध्यान देते तू है ही उनका प्रियशेश्य तूने तो प्रवेश परिक्षा के समय ही उन्हे प्रभावित कर लिया था ना वहीं बूलोगल क्या तूच नहीं तू खाएगा ने तूखा लामा तू मुझे उदाश क्यू प्लती चोला है नहीं गुंडपे कुछ नहीं लामा तीन ता मत कल सब तीक होगा तू नहीं तो मुटे ठीका है निलें तल प्याद कलने तबलता आवत्य मलती है लमा इस शिक्षा का त्वयम्प लोग कल वाँ वाँ पंडित जी वाँ विबरंत ऐसे देरो जैसे की कोईला नहीं पारस का पत्थर लिए घुम रहे हो मुझे कोईले की कोई आवशुकता नहीं सेठ बाला चंद्रू ये कोईला नहीं पारस पत्थर ही है पाराज कृष्ण देव राय की महराज क्या हुआ महराज महराज हम कुछ समझ नहीं पा रहे है ममा मतरी तरपार के कारवई आरम की चाया आज के दरवार की कारवाई में महराज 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 गजब हो गया महराज अदाव महराज क्या हुआ अश्राज महराज पंडीत रामा क्रिश्ण विजे नगर छोड़कर भाग गए क्या? महाराज, पंडीत रामा क्रिश्ण सेट बारा चंदरु को कोईले बेशने के पहले प्रयाज में सफलूर मैंने उन्हें दुबारा प्रयाज करने के लिए एक दिन और दिया आज हमारा मिलने का वादा था महाराज, पर जब मैं उनके घर सुबह पहुचा, वो मालूम चला कि पंडीत रामा क्रिश्ण विजे नगर से बाहर गए महाराज मुझे यकीर है कि पंडीत रामा क्रिश्ण विजे नगर छोड़कर भाग गए इस दोरेवार में पंडीत रामा क्रिश्णा को दोवी पचाड मारी है, भागते ने दोवार क्या करते हैं ऐसा कदाप क्या महाराज? जी महाराज, महाराज कहना चाते हैं कि ऐसा कदापी संभव नहीं है हाँ, आपने उन्हें एक दिवस का समय जी महाराज शिराज महाराज कुछ पूछ रहे हैं क्या महाराज? महाराज, महाराज शमा करें परन्तु हमें कुछ समझ में नहीं आ रहा कि आप पूछना क्या चाहते हैं आपने पंडीत रामकृष्ण को एक दिवस का समय दिया था बब, प्रतिक्षा कीजिए जो आगया महाराज की परन्तु पंडीत रामकृष्ण विजिन नेकर वापस लोट कर नहीं आने वाले आप प्रतिक्षा कीजिए कीजिए ल्द सर्द याप कर रामकृष्ण कर रामकृष्ण प्र viol प्रामकृष्ण प्रामकृष्ण scrutiny प्रेणाम गुरुवर इतना दुस्सासी है ये गुंडपा प्रतिदिन अपमानित होने गुरुकुल चला आता है जानाम गुलूर तुन्डपा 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 उच्छारान करो गुंडप्प Ah एक गुंडप्प Ah दो गुंडप तीन तेन तुनडप तुनडपप Ah गुंडपप जो कार्या तुम्हें सौपा गया है उसे पूर करने का प्रयास करो सापों को भगाओ और क्यारी का निर्माण करो रुको अपना थैला मुझे दो समझदार हो गयो सभी छात्रों कक्षा की ओर रस्थान करें गुल्वल सदे मिले वस्तू की जाज करेंगे बोजन के लिए तो पलन तो मुझे इस वस्तू की आवशक्ता है तुम जिन्दा मत करो जब तुम्हें आवशक्ता होगी तब हम तुम्हें दे लेंगे चल्ट तुम्हें आवशक्ता है यह प्राइब करेंदा प्राइब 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 ज़िए नाले! अत्यन्त हीते जश्वी! मेरी गणना सटीक है! तेरा भाग यत्यन्त प्रबल है! माय लक्ष्मी तुझसे प्रसन्न है! तेरे मन में कोई खोट नहीं! स्वर्ण कासा तेरे लिए एक बराबर! दोनों में कोई भेदभाव नहीं! और माय लक्ष्मी का तुझसे बढ़कर कोई सेवक नहीं! सत्य वचन! आप कौन है महान भो? हम है जगत प्रसिद्ध महान जोतिशाचारे सीमंत प्रसन्ना! हमारे विशय में तो अवश्य सुना होगा बालक! कोई बात नहीं! हम जोतिशी है! हमसे कुछ भी नहीं छिपा! हमें ये भी ग्याद है कि तुमारा समय अत्यन्त मूल्यवान है! इसलिए ये रहा तुमारे समय का मूल्य! हम जितना समय तुमसे लेंगे, उतनी ही मुद्राएं तुम्हें प्रदान करते रहेंगे! जय जय हो! जय हो! जय हो! मैं आपको देखते ही समझ गया कि आप अत्यन तो कोई विलक्षण वेक्ती हो आप मेरा जितना चाय समझ ले लीजी बस मुद्राओं का आवा गमन निरंतर होता रहे अवश्य मुद्राओं तो हम आपको प्रदान करेंगे हीर और साथ में ये भी छू कर देखो बालक छूने का मुल्य नहीं है ये क्या है माहनुबा ये काजल है जमतकारी काजल इससे भाग्य प्रबल हो जाएगा तुम माला माल हो जाओगे इसे लगाने के पश्चात स्वयम पूरवजों के दर्शन होते हैं पूरवजों के वो पूरवज जो अपने पीछे ना जाने कितने स्वर्ण संग्रह के भंडार छोड़ कर जाते हैं ठीक उसी प्रकार जैसे तुमने संग्रह किया है जिसका पता केवल तुमें है तुम्हारे अलावा किसी को भी नहीं ना तेरी पत्नी ना तेरे पुत्र को ये अंदर की बात आपको केसे ग्यात खाना हम जो तिशी हैं हमसे कुछ नहीं छिपा सोचो बालक सोचो तुम्हारे कितने पूरवजों ने स्वर्ण भंडार का संग्रह किया होगा जो कहीं किसी कोने में दबा किसी दीवार के अंदर किसी पेड के कठोर में पड़ा हुआ तुझ जैसे भाग्यवान की प्रतिक्षा करना होगा सोचो दो सहस्त्र पाँच दो सहस्त्र छे दो सहस्त्र साथ दो सहस्त्र आठ दो सहस्त्र नौ दो सहस्त्र दफ नहीं मानुब मुझे मुद्तान नेचे अब आयां उट पार के नीचे मुझे मुद्तान नेचे तो फिर इस काजल का मुल्य चुका दीजिए महानुबव ये तो आपका आशिर्वाद है ना और आशिर्वाद तो निशुल्को होता है ना किंदु मैं इस चमतकारी काजल को निशुल्क प्रदान करके इसका अपमान नहीं कर सकता वालक क्या मुल्य है इसका दस सहस्त्र स्वर्ण मुद्राएं क्या ये तो अधिक है तो इस चमतकारी काजल के गुण भी तो अधिक है चमा करना महानुबव परणतो अगर काजल लगाने की पश्चाद मुझे मेरे पुरुवजवन दर्शन नहीं दिये तो मेरे तो दस सहस्त्र सुवर्ण मुद्राएं व्यार्थ हो जाएगी तुछे लगता है कि हम जगत प्रसिद महान जोतिश आचारे सिमन्त प्रसन्न तुझसे मिध्यवचन कर रहे हैं अब कुछ कहा नहीं चाह सकता कुछी थे हम दर्बार σब्सक्राइब दर्बार चलते महलाज स्रिख्रिश्ण डेवराय के दर्बार चलते हम वहीं तुझे काजल प्रदान करेंगे तू इस काजल का प्रयोग दर्बार में करना और अपने पूर्वजों के दर्शन प्राप्त होने के पश्चाथ ही हमें दस सहस्ते स्वर्ण मुद्राएं देना उचीत है उचीत है जड़ो शामू जरा देखना कि एफ़ो याचीत है जड़ो शाफ्त है जड़ो भीचेना पलिंत दो इवाद ने महराज, पंडित रामा कृष्णा नहीं है तो मेरी आप से गुजारिश है कि आप इस चुनोती को स्विकार करें क्या आपको मेरी ये चुनोती स्विकार है? मैंने बहुत कुछ सुना था महराज आपके बारे में और पंडित रामा कृष्णा के बारे में लेकिन अफ्सोस, यहां पर तो कोई है ही नहीं जो मेरी चुनोती को स्विकार करें प्रणाम महाराज महाराज श्री कृष्ण देव राय की जै हो प्रणाम महाराज प्रणाम महाराज अरे यह तो महा कांजू सिट पला चंदरू है प्रणाम मंत्रीवर मेरा नम बाला चंदरू है और यह वो और हम है जगत प्रसिद्ध महान जोतिशाचार्य सीमन्त प्रसन्ना आप लोग राज़ दरबार में किस प्रयोजन से आये हैं? मैं बता दूँ मंत्रीवर, महाराज यह महान वो मुझे चमतकारिक काजल बेचना चाहते इनके अनुसार यह चमतकारिक काजल का प्रयोग करने से हमें स्वयम पूर्वज दर्शन देते हैं महाराज जिसी कारण से तो मैं दरबार में आया हूँ अगर इन जोतिशाचारिय का कथन सत्य निकला तो इनसे मैं एक आजल दस सहस्त्र सुवर्ण मुद्राओं में खरिद लूँगा यही जुनोती तो मैंने कृष्ण देवराई को दी थी फर्क सिर्फ इतना है कि यह जोतिशाचारिय कोईली की जगा सुर्मा बेच रहा है यह हो क्या रहा है मुझे जानना होगा दर्बार में उपस्ति सभी माननिय जन इस घटना के साक्षी होंगे और यदि ऐसा नहीं होता है तो आप इन्हें बंदी बना लीजी क्यूं महानुभो आपको ये शर्फ स्रिकार है स्रिकार है सेट बाला चंद्रोजी स्विकार है हमें आपकी चुनवती स्विकार है सेट बाला चंद्रोजी किन्तु सरुप्रथम आप ये काजल लगाईये तो सही लीजी वाफ करना महराज परन्तु मेरी आपसे दर्ख्वास्त है कि आप पंडित रमाकृष्ण का पता लगाएं आप बीच में क्यों बोल रहे हैं सिराज महद्या क्या इतना अच्छा महनोरंजन वो हमारे कहने का ताथ प्रिया है इतना महत्वख्वून मुद्दा जो है वो गंभीर मुद्दा जो दर्बार के समक शाया है तो अब आप बीच में बादु डाल रहे हैं बीच में बोल रहे हैं आप छुप रहे हैं आप अलगाई ये लगाई आप ये काजल लगाई हम भी दिखना चाहते हैं ये काजल कितना चमतकारी लगाई अतनिक रुकिये मैं एक बात बताना तो भूली गया बात ये है कि काजल लगाने के पस्चार केवल वही पूर्वज द्रिष्टी गोचर होंगे जो स्वर्ग गामी है जो नर्क गामी है या जो प्रेत योनी में भटक रहे हैं वो पूर्वज द्रिष्टी गोचर नहीं होंगे साथ ही साथ उस व्यक्ति को भी पूर्वज नहीं दिखेंगे जिन्होंने अपने पूर्वजों का श्राद कर्म उचित प्रकार से नहीं किया है किन्तु आप चिंतित ना हो सेट बाला चंद्रू जी आप तो नगर के सम्मानिय व्यक्ति है मुझे पूर्ण विश्वास है कि आप ही की तरह आपके पूर्वज भी धार्मिक और सदाचारी जीवन व्यतित ही करते होंगे आपको आपके पूर्वज अवश्य दिखलाई देंगे यह आपने मुझे पहले क्यूंने बता है अभी बता दी काजल लगे हम समझ गए मारा बाला चंद्रु जी आपको कोई शंका है कि आपके कोई पूर्वज डर्गामी अब नहीं तो आप अपने पूर्वजों का श्राद विधी विधान से तो करते हो ना जिहां करता हूँ जित है अब तो आपको आपके पूर्वज अवश्य ही दिखाई देंगे ठान से देखिए और इस दर्बार में उपस्थित सभी दर्बारियों को बताईए कि आपको आपके पूर्वज द्रिष्टी गोचर हो रहे हैं अत्वा नहीं मुझे तो कोई भी द्रिष्टी गोचर नहीं हो रहा है परन्तु अगर मैं ये स्विकार करूँगा तो भड़े बाजार में मेरा अपमान हो जाएगा धन बचाने के लिए कितने वर्शों से मैंने अपने पूर्वजों का श्राध्धन कर्म ही नहीं किया मुझे मिध्या वचन कहने होंगे पिताश्री पिताश्री स्वें माताजी भी है और दाजाश्री भी उपस्तित है दाजाश्री प्रणाम धन्यो सीमानत आचारियजी प्रसन्ना आपका काजल तो बहुत ही चमतकारिक है पहराज, मेरे पूर्वज आपको प्रणाम करें प्रणाम स्विकार करें प्रणाम सेट बालाचंद्रुजी प्रतीत होता है दर्बार में उपस्थित दर्बारियों को आपकी बात पर विश्वास नहीं हो रहा तनिक इने बताईये तो सही कि आपके पिताश्री ने किस स्वर्ण की धोती पहनी है पीत वरण की और माताजी श्वेत वस्तर धारण की हुई तो महरा आज ये सिद्ध हो गया कि हमारा काजल चमतकारी है लाइए मेरे दस सहस्तर स्वर्ण मुद्राएं लाइए अचारे जी भला इतना धन लेकर कौन घुमता है आप कल मेरे घर आईए मैं आपको धन देता हूँ शेट बाला चंदरू जी आप व्यवसाई हैं स्वाधा हो ही रहा है तो पक्का हो चलिये धन ना से आप मुझे गुण्ड़ी ही दे दीजे गुरू जी गुरू जी ये तो बताओ हूँ ये गुण्डी क्या होती है रिन पक्त्र होता है रिन पत्र अर्थात एक वेवसाई, दूसरी वेवसाई को रिन देते समय, प्रणाम सुरूप रिन पत्र देता है, अब जाओ पीचे समझ गए, समझ गए, अटो ये लिजे, इस हुंडी पर हस्ताक्षर कीचे धन्यवाद आप भी ना महानुपव, अत्यंत ही आतूर है, अब मुझे आज्या दीजी, आज्या है, आज्या है, प्रणा महाराज, अब बाराचंदु जी, अपने पूर्वजों को भी तो साथ लेकर जाए, पिता श्री, माता श्री, दादा श्री, आए, दा, क्या हुआ, रुख गए, आपको प्रानाम कर रहे है, आए, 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 आखाग, रहे है, शीरिमत महादे, हमें भी थोड़ा काजल दीजीए न, हम भी अपने पुद्रों से भेंट करना चाहते है, शमा करें, गुरुवर, क्या है कि कोईले की बोरी तो सेठ बाला चंद्रू की संपत्ती हुई और यदि आपको उसी कोईले की बूरी से बना काजल चाहिए तो सेठ जी से ही संपर करना पड़ेगा कोईले की बूरी हम कुछ समझे नहीं मैं समझाता हूं गुरुए पंडित रामकृष्णा जी गुरुए रणाम मतरिवर ये तो पंडित रामकृष्णा जी है पंडित रामकृष्णा प्रणाम महराज सिराज महोदय मैंने आपकी चुनोती पूर्ण की और उसके लिए मुझे पूरी कोईले की बोरी तो बेचनी भी नहीं पड़ी कोईले के मात्रे एक छोटे से टुकडे से ही कारे हो गया जो काजल मैंने सेठ बालाचंदर को भेचा न वो आपकी दी हुई बोरी के कोईले से ही बना था जो आपने मुझे सेठ बालाचंदर को बेचने को कहा था अद्भूत पंडित रामकृष्णा अद्भूत बहुत है चिनोती पून हुई का है हमारी एक लक्ष स्वाण उधरायन पंडित रामकृष्णा ने सब चोपट कर दिया जी माराच हम समझ गए माराच ते राज महुद है माराच कुछ पूछ रहे हैं माराच एक लक्ष सोने की अशर्फिया मेरे निवास थान में आप किसी को साथ में भेज दीजिए मैं उन्हें सौब दूँगा जो आग गया माराच पहने को अध भूत पंडित रामकृष्णा आपने पुरा एक बार असंभव को संभव करके दिखाया है धन्यवाद माराच दुशकर कार्य पूर्ण होने से पूर्व असंभव ही प्रतीत होते हैं अध भूत पंडित रामकृष्णा बहुत अच्छे बहुत अच्छे पंडित रामकृष्णा थी उत्तम धन्य पंडित रामकृष्णा जी आप उसे घंजूस सेट को आपने क्या समक्स दिखाया तन्यवाद को तवाज कैसी रही गुरुवर महराज हम आपका ध्यान एक और महत्तो पूर्ण कार्य की और आकरशित तरना चाहते हैं जी करूर पपाईये आपके आदेश के अनुसार प्रनिवास में कार्य रक्त पंडित रामकृष्णा द्वारा चैनित सेवक अधिनात को आज मृत्यु दंड दिया जाना है जी ज्यात है हमें तो हम महामंत्री तिमारासुजी से निवेदन करते हैं निराज अग्या का पालन करें और शिग्र अति शिग्र सेवक अधिनात को फांसी पर चड़ाएं महामंत्र जी जी जो अग्या महाराज अब हमारी कैसी रही पंदित रामा कृष्णा आज की सबब महाराज कृष्ण देव राय की महाराज कृष्ण देव राय की आज अश्ट दिगज के पदबर तुमारा ये अंतिरी दिन है सेट बाला चंदर को तुम मुर्ख बना दिया तुमने प्रंतु सेवक अधिनात की बित्तु दन से कैसे रक्षा करों के तुम मैं अपने बच्चों की शापत लेती है कि जिस दिन मेरे पती को मृत्य दन दिया जाएगा उस दिन आपकी इस ही चोखट पे मैं अपने बच्चों के साथ क्रान त्याग दूंगी और हमारे भुत्तों के जिनमेदार आप होंगे बुद्धि में ही शक्ती है शिशो रिशो ने चार वेदों की रचना की है जिसमें से सबसे प्रमुख वेद है गुल्वल क्या मैं कक्षा की बीतल आ सकता हूँ कुन्डपा मैंने तुमसे क्या कहा था जब तक तुम्हारा कारे संपन्न ना हो तुम्हें कक्षा में आने की आग्या नहीं है कारे संपन्न हो गया गुल्वल अश्चरे एक भी साप नहीं दिखाई दिया अरे साप बदो लाल चीटिया चल रही है लाल चीटिया अत्यांती आक्रमक होती है यह यहां कैसे आ गई गुल्वल वतर अनुसाल युद्वीर यहां क्याली बनाएगा युद्वीर क्यों युद्वीर गुल्डपा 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 हुई पुर्णीज़ पुर्णीज़ माराज अशुब आदिनाथ को और विलम किये बिना फांसी पर चड़ा दियाना चाहिए मौ है जो आग्या महाराज चुपायो पंडिजी चुपायो पंडिजी महाराज, हमारे राज्य का नियम है कि किसी भी आप राधी को मृत्य दंड देने से पूर्व उसकी अंते मिच्छा आवश्य पूछी जाती है हमें आधिनाथ से भी उसकी अंते मिच्छा पूछनी चाहिए महाराज ये पंडित रामा कृष्णा आप कौन सा लिया प्रबंच रचरा है पंडिजी आपने कहा था कि आप मेरी रक्षा करेंगे मेरी रक्षा तो की नहीं अब मेरी अंति विछा ग्याद करना चाहते रहे हैं मेरी कोई अंति विछा मेरी कोई डाद करेंए तो कई देने कोई अंति विछा भी करेंएंक विछा करेंएंगे आधी विछा प्रजै याज्छलाई प्रभा प्रभा है महाराज महाराज मैं मैं आदिनाथ से शमा मांगना चाहता हूँ कहीं ना कहीं उसकी इस अवस्था का उत्तरदाई मैं ही हूँ मैंने ही इसे रनिवास में चाहिनित करवाया था स्रिप्या मुझे आदिनाथ से शमा मांगने की आग्या दे महाराज अच्छो थे, है निवाद पन्लीजी आपने का अथा, आप मेरी रक्षा करेंगी शुपरो और मेरी बात सुनो महाराज, अधिनाथ अपनी अंति मिच्छा बताने के लिए तयार है है? अधिनाथ, बताओ महाराज, अभी तक तो कह रहा था, कोई अंति मिच्छा है ही नहीं, अब अंति मिच्छा कहां से पैदा हो गई? कुरुवर! महाराज, मुझसे भी अशुप व्यक्ति! विजयनगर में उपस्चित है मैं चाहता हूँ कि उसका प्रिच्छे विजयनगर के समस्त नागरिकों से करवाऊं तुमसे भी अशुप अर्था तुमसे भी अशुप व्यक्ति है! कौन है? क्या ना मैं उसका? नाम बताओ! हम उसे भी मृत्युदन दे देंगे! नहीं हमारा कहने का तात परिया है महराज उसे भी मृत्युदन दे देंगे! वो व्यक्ति है विजयनगर के महराज खृष्ण दे प्राई है! नित्युद्ध मैं से विक्षित हो गया है ये! और जुलूल बोल रहा है! हमारे महराज को अशुप बोल रहा है तू! हाँ, हाँ, गुरुवर! क्योंकि मेरे अशुप होने के कारण महराज की तो वानी पर ही परभाप पड़ा! लेकिन महराज के अशुप होने के कारण मुझे मृत्युदन मिला! उस दिवस प्राटा महराज इवे प्रथर मेक्टी थी जिनकी सेवा के लिए मैं गया और जिनकी सूरत के मुझे दर्शन हुए! और इनके शुप्ता के परिनाप सब रूपी मुझे मृत्युदन मिला! यह क्या रहो सानिको! शेग्र! आते शेग्र! भांसी पर लटका दो! हमारे भूजी ने महराज का अबमान कर रहा है यह! उसकी कोई आवशुप्ता नहीं होगी! करंतु महराज! करुआर! पंडित रामकृष्णा! हमें क्या तो है कि आप हिने आदिनात को यह सब सिखाया है? आप सत्य कह रहें महराज! हमें संदेः था कि यह पूरा प्रपंच पंडित रामकृष्णा द्वारा राचा गया है! महराज पंडित रामकृष्णा को कठोर से कठोर धंड दीजी! आईए महराज! आईए! अपना धंड सुना हिए महराज! पंडित रामकृष्णा हम आप क्या भारी हैं? आज आपने इसे दिखर दिया है कि शुब अशुब कुछ नहीं होता! ये केवल मन की बनाए हुई मिध्या शंकाए हैं! ये थार्ट से इसका कोई संबंद नहीं! और हमें इस पात की भी प्रसनता है कि आपने जत्य उजागर करने हैं तो हमें मात्यम बनाया! ये था हमें इस पात को समझने में भिलंभ हो जाता! हाँ! धनिवात पंडित रामक्रिष्णु! समय रहते हैं आपने हमारी आखों के समक्ष अन्तु भिश्वास का जो पर्दा था उसे हटा दिया! और हमें एक अनर्थ करने से बचा लिया! साथी साथ आपने एक निर्दोष व्यक्ति की रक्षा की उसकी प्राण मचा है! हम आपके अभारिये हैं? ये तो हमारे द्वरा की पुन्यकर्मों का प्रता भी हो सकता है! सत्य कह रहे हैं माराजाद! आप पूर्व जनम में भी पुन्य आत्मा थे! ये हम जानते हैं! जी गुरुवर! क्या था हमें? तभी हमें पंडित रामकृष्ण जैसा मित्र और विशेश सलाकार मिला! अधिनाथ, हमें चमा कर देजीएगा! हम सुत्रटे हो गई! महामत्र जी! रो आग्या महाराज! जलाज! महाराज! महाराज में चमा कर देजीए महाराज! उसे चमा मंगकर आप मुझे ताप का भागी दर्मत बनाएएगा! अप मेरे महाराज है! अठो अधिनाथ! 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 हम तुमें अपने प्रणिवास का मुख्य सिवक पुना नियुक्त करते हैं! चलते हैं! पंडी जी! आप देवता सवरूप है! मैं और मेरा परिवार आपका योग कार जिंदगी भर समर्ण रखेगा! अधिनाथ! यह सारी बाते छोड़ो! और शिग्र जाकर अपने परिवार से मिलो! यहीं द्वार के बाहर तुम्हारी प्रतिक्षा कर रहे हैं! बहुत बेचैन हैं! जाओ जाओ! शिग्र मिलो उनसे! जी पंडी जी! गुलुची, हम तो कहते हैं, एक बार फिर से पंडीत रामा कृष्णा से प्रश्ण पूछ के देख लेजे! हो सकता है, पंडीत रामा कृष्णा उस प्रश्ण का उत्तर सही देदे इस बार! जाएए! पंडीत रामा कृष्णा! कहिए गुरुवर, कैसी रही? ठीक ही रही! पंडीत रामा कृष्णा, हमें तुम्हारी सहयता की अवश्यक्ता है! अरे, आप आदेश देए! पंडीत रामा एक प्रश्ण ने हमें उल्जा कर रख दिया है, उसका हल नहीं मिल रहा है! अब क्या है कि बौधिक स्तर पर हम बहुत उंचाई तक पहुंच गए? अच्छा? हाँ! अब ये एकदम नीचे के स्तर का प्रश्ण है! तो इस प्रश्ण के उत्तर को पाने में हमें कठिनाई हो रही है! मैं समझ सकता हूं गुरुवर, वैसे प्रश्ण क्या है? प्रश्ण ये है पंडित रामा कृष्णा के जब इस प्रिथ्वी का निर्मान हुआ, उसमें कौन सा प्रहर था? दिवस था यरात्रिथी! क्या? है? शरी की बाते गुरुवर, कल एक भिक्षुक आया था गंदासा, बुढ़ासा, लंबी-लंबी दाड़ी वाला ये, यू, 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 ऐसे कर रहा था उसने भी मुझसे यही प्रश्ण किया वह भिक्षुकल हमारे भवन पर भी आया था वही गंदा वाला ना? ना, उतना गंदा नहीं था जितना आप कह रहे हैं आचा वो, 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 उसने हमसे भी यही प्रश्ण पूछा था अब तब से हम बड़ी असमंजस के स्तिति में हैं गुरुवर, मैं आपको भी वही उत्तर दे सकता हूं वो, जो मैंने उस भिक्षुक को दिया था और कोई उत्तर ग्यात नहीं है मुझे अब उत्तर गालत है क्यों तु आपने तो भी तक उत्तर सुना ही नहीं है? है? चलो धनीमनी, चलो तदर आले जिद्वील इस्थान पल दालचीनी दाल दो शाल्दा ने काया कि दालचीनी दालने से चीती भाग जाती है लो मैं सुवाल ले आया यहां यहां पला है, अभशकता हो तो ले लेना लीजे लीजे तरकारी लीजे विनामुल्य तरकारी लीजे दान में तरकारी लीजे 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 अरे यह सेट बालाचंदु क्या कर रहा है? लीजी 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 यहां भी लीजे क्या हुआ सेट बाला चंद्रू जी पूर्वजो द्वारा छोड़ा गया कोई स्वनड भंडार मिल गया क्या पंडिजी स्वनड भंडार का तो मुझे पता नहीं किन्तु मेरे पूरुवजो ने दर्शन देकर ये सीख अवश्य दी कि सच्चा सुक धन को तिजोरी में रखकर नहीं बलकि जरूरत मंदों को बाट कर ही पाया जाता है इसलिए मैं तरकारी बाट रहा हूं लीजे आप भी तरकारी लीजे अठीन कोई आवश्यक्ता नहीं चलो आज की तरकारी का धन बच नगा घर जाते ही शारता से कहकर लौकी का कोफता बनवा कर खाऊंगा दिवाहित चीवन के अपने ही लाब है धन्य है आपके पूर्वजबाला चंद्रुसेट जी जिन्होंने दस सहस्टर स्वॉर्ण मुद्राओं में आपको इतने अच्छी सीख दे दी लोकी के लिए धन्यबाद पड़ाम महाराज महाराज आपकी वानी के उपचार के लिए महाराणी तिरुमलम्मा ने तोते द्वारा जूटे किये गए अम्रूदो का मुरब्बा बनाया है लेकिन महाराणी चिन्होंने जब तक वो हमारे प्रष्ट का उत्तर नहीं देती है तक हम उनके हाथों से बनाओ कोई भी वियंजन नहीं गिरन करेंगे ये तो शर्ट याद है ना हाँ महाराज हमें आपकी शर्ट ग्याद है पर तो ये महाराणी द्वारा बनाया गया कोई वियंजन नहीं है अपीतू एक औश्यदी है लिजन द्वार हम अपका खाना अलीवार है हम नहीं खाएंगे महारा ने चनट है द्लेमलमंबा के बनाया हुई अ इस अंद्ट मत कीजेगा यदि महारानी तिरुमुलंब को बता चल गया कि हमने उनका बनायाओ मुरबागा खा लिया और हमारी वानी पुना आ गई तो तो हमें उनके बनाये हुए वो जो व्यांजन कहती है वो खाने पड़ेंगे पूछी थे तो आपको हमें वचन देना होगा क्यासा वचन? आप हमें बार बार वो प्रशन पूच कर व्यथित नहीं करेंगे परंतो पूछी थे परन्तु हम महारानी धिरुमलंबा कर तो पूछ सते हैं ना आप उनसे पूछे महाराज हमें कोई आपती नहीं अथो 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 कुछामदीद कुछामदीद अलपारा सुल्थान सुल्थान ये है मेरी नायाब खोच हाहाहा उन्चू मनी ये पदार्थिक नायाब पदार थे सुल्थान इसे मैंने ठीक वैसा ही बनाया है जैसा आप चाहते थे इसे लिए तो ये खास है सुल्थान और इसलिए मैंने इसका नाम रखा है पूरन छू पर ये ये कैसे मुम्किन है नामुम्किन को मुम्किन करदियाल पाराने है यह पदार्थ एक ऐसा पदार्थ है जो इंसानी जिस्म को छूते ही जिस्म की गर्मी पाकर आप बनकर हवा में गायब हो जाता है उसके गायब होने के वक्त को नहीं रोक सकता हूँ दो घंटे में गायब होने वाली या दो दिन में आज गायब होने वाली मनी मैं बना सकता हूँ माशालला माशालला अरे यह तो वाके बड़े कमाल की चीज़ है अब इसका इस्तमाल हम हमारे सबसे बड़े दुश्मन क्रिष्ण देवराय को नेस्तनबूत करने में करेंगे पर सुल्टान पंडित रामा कृष्ण के होते हुए कैसे मुमकिन होगा वो बहुत अकलमद है सुल्टान क्रिष्ण देवराय को इस बार भी बचा लेगा इस बार ऐसा नहीं हो पाएगा इस बार रामा को उलजाने के लिए हमने ऐसी तरखीब सुजी है कि वो तो क्या दुनिया का शातिर्शे शातिर पंडिक भी उसे सुलजाने ही पाएगा वो क्या है सुल्टान? बुद्धिदास उपिर्श किया जाए आदाब सुल्टान, खाकसार को शरीफा कहते हैं और यह हैं बुद्धिदास जी तुम को न हो? और इस घदे को दर्बार में क्यों लाए हो? क्या बोलिए? सुल्टान, बचाँ! सुल्टान! आदे रोको ही से शिराइड! सुल्टान! कि यहां पर कोई तो रोको इसे यार बुद्धिदास को अगर कुछ गधा कहे तो इससे बरदाश्ट नहीं होता हुजूर आप इनसे मुआफी मांग लीजिए परना यह आपके पीछे ही पड़े रहेंगे कदे से अर फिर गधा बोल रहे हैं माफी मांगे अरे शिराद माफी मांगे उचसे मुआफ करना मेरे आका खार एहमद मेरे आका बुद्धिदास जी बुद्धिदास जी माफ कर दीजे हुजूर को आए चलिए आए आए अरे ये तो अफला तून है खामोश बुद्धिदास खामोश लेकिन रास्ते में जाते समय इसके कानों पर कुछ रख देना वरना अगर किसी नहीं इसको गड़ा अब मेरा बते बुद्धिदास को कोई वो नहीं बोल दे जो सुनकर ये बढ़क जाते जी हुजूर सब कोच गड़बड हो जायागा ना जाये जाये इस वस्वत को लेखे जी हुजूर आदा अब ये गधा तुम्हारा दुश्मन होगा रामा तब तुम इससे निपतोगे या कृष्ण दीव राय को हमसे बचाओ कृट्दा ये देखो मैं क्या लिकर आया हूं . लॉक की खीर बना दे बहुत hidden होगे क्वैं उचछिथे अम्मा अलिवह लुंक शाल्दा मिलने लॉक्वे का हल्वा बना देना अचिथे हम खीर भी बना देंगे अर हल्वा भी बना देंगे और साथ में लॉकी के पकोड़े भी बना देंगे, ये हमारे लिए है और आप बताईए, कुछ विशेश वेंजिन खाने की इच्चा हो तो वसे आप रहने दीजिए, खीर, हल्वे और पकोड़े के बाद लॉकी बचेगी ही नहीं ए बंदू क्यों रामा, आनल ले रहा है ना ग्रसुका, तेरी पसंद का ही कुछ नहीं बनने वाला है उठालो, उसे बनाओगी तो उठाऊँगा ना थेला उठाऊँगे तो बनाएंगे ना, थेला उठालो इतने विशेश व्यंजन बनाने हैं, उसके लिए घर में पर्याप सामगरी नहीं है जैसे की काजू, किश्मिश बदाब, दूद, मेवा, ये सब आप मंडी से जाकर ले आओ नहीं, नहीं, मैं आज ठक गया हूँ, मंडी मंडी नहीं जाओगा तुम लौकी की सबजी बना लो मैं लियाओंगा, लमा, तुम मुझे धन दे दे अरे, अपरी गुरुकुल से आई है न, फड़ा विश्राम कर लमा, मैं लौकी के हलवे के लिए विश्राम क्याग सकाओ, दे ये सारे त्यागी महात्मा मेरे घर में भरे पड़े ये ले कंजू सेट बाला चद्रू की लौकी तुझे महंगे पड़ गई रामा जन्यवत लमा, तिन मत का गिलने से बचेली, मैं तो ये सालला चेकलाता पलन तो अचानक मेला संतुलन बिगला और यह मेले हाच से फिचल गया ओ मटके वाले त्रादंभिक विजय पर इतना अभिमान नहीं करना चाहिए तुने दो तीन बार मटका गिरने से बचाया इसका अर्थ ये थोड़ी है कि तो हर बार बचालेगा निरंतर विजय प्राप्त करने के लिए निरंतर प्रयास की आवश्यक्ता होती है किसकी आवश्यक्ता होती है निरंतर प्रयास उठालो उठालो देखा ये भी कह रही है कि मेरे ग्यान का लाब उठालो उठालो नहीं फेला उठालो और जो सोई घर में जाओ और व्यम्जन खाने के लिए तयार हो जाओं कोफते उठा लो तुम्हें कैसे बता चला क्या आज मेरा कोफता खाने का मन है आपके मन में क्या चल रहा है हम सब जारते हैं हम आपकी अरधांगनी जो है ए बंदू वाँ कोफते मिल गए देखा बंदू इसे कहते हैं ग्रेस्थी का आनंद जहां बिना कहीं ही मन की बात पूरी हो जाती है ग्रेसंट बनोगा रामा कभी नहीं है आपने मंतरों की शक्ती से भास्म कर देंगे तुमारी अधिक मत बोलिये गुरुजी अब इतना तो यह पंडित विध्यादर भी जानते हैं कि आप अपने मंतरों की शक्ती से भक्ते भी नहीं सेख सकते मन चुछे को क्या खाल भस में करें यहूँ तुम्हें किसने बोला पर इसमें बोलने के लिए पदा और तौम सुनो विद्याधर तुमने अभी तक गुंटा पाको गुरुकुल से निश्काशत क्यों नहीं क्या प्रधान अध्यापकापद मिलते ही विचाद बदल गए क्या तुम्हारे हमारा आदेश भूल गए मत भूलो एक चुक्की में खेल समाप्त कर देंगे हम तुम्हारा आप मुझे बार बार धमकी मत दो मैं गुंडप्पा को गुरुकुल से निकालने का पूरा प्रयास कर रहा हूं पर सदैव किसी ना किसी कारण की वजह से वो वार चूक जाता है गुंडप्पा को जिवहा में दोश अवश्य है पर रामा की समान वो चतुर है मैं उसे निक जाल कर आपको सुचित कर दूँगा पर मुझ पर तबाव मट डालिएगा हो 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 अच्छा ये तीवर है आपकी विद्यादर जी मुझे यहां से निकाल दिया जाएगा परंतु मैंने आपके शडयंत्रों की सूची महराज को दे दी तो वो आपके साथ क्या करेंगे सोच लिजेगा गुरुवर आपके इस नेक कारे के पीछे का उद्देश्य मुझे ग्याद है और मुझे ये भी ग्याद है कि विगत कई वर्षों से आप रामा को विजयनगर से निकालने का शडयंत्र रच रहे हैं और बार बार विफल होते रहे हैं देखो विद्यधर हम एक ना एक दिवस अपने इस प्रयास में अवर्षे सफल होंगे गुरुवर हम भी उसी प्रयास में सफल होने के लिए ही कह रहे हैं मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ गुंडप्पा को गुरुकुल से निश्काशित करने में मैं सफल रहूँगा तब तक आप धैरे रखिए प्राम बस एक बार ये गुंडप्पा गुरुकुल से निश्काशित हो जाए फिर ये विद्याधर हमारी किसी कामबा नहीं इसके भी पर्क काट थेंगे हम हमें अधमगी देता है मुर्क चालदा, हल्वा बोट अच्छा है, तनी कॉल दो रहा कुंडपा, हल्वा समाप ठोक्या है कुई पर नहीं, छील दे दो उचित है कुंडपा, तेरी भोग तो बहुत बढ़ गई है घर आते ही तो भोजन ऐसे करता है जिसे प्राते से भोजन ना किया हो कुंडपा बड़ा हो रहा है ऐसे में भोग बढ़ जाती है इतनी तो अभी तक इतना खाता है ठीके ठीके अच्छा कुंडपा अज गुरुकुल के भोजन में जो दिया कैसे लगा? बहुत ही स्वाधिश मेंदू लेते मेंदूवडे? मेंदूवडे नहीं हमने तो तुझे खिचरी दी थी आज कुंडपा कुंडपा तो गुरुकुल मेंदूवडे कभी नहीं लेकर गया है क्या हुआ? इतना मिश्लिट क्यो है तो? कुंडपे क्या हुआ? तो गुरुकुल में भोजन करता भी है या नहीं? हाँ नहीं कि तो क्यों? बात क्या है? और तो इतना भैवीत क्यों हो रहा है? मैं गुरुकुल में एक भी तिन बोटन नेका पाया मेला साला बोटन गुलुगा खा लेते पुरु होते? एसा कारे कैसे कर सकते हैं वो? गुंडपपा, तुने पहले क्यों नहीं बताया? मेले लिये शिक्षा महत्वपुन है बोटन ने मैं इत बात को भलाना नहीं दाता मैं मैं कली महर्शी विद्याधर से बात करता हूँ नहीं लामा, यह मेली समझ से है इसका निलाख लेंड भी मैं ही कल लूँगा तू गुंडपबे तो गुंडपप, उचित कह रहे है गुंडपब, कल से तेरे गुरुजी तेरी भूजन की और देखेंगे भी नहीं आज जब गुंडपब की गुरुजी इस मिर्च मिले लड़ू को खाएंगे तब पता चलेगा कि बालक का भूजन छीनने का क्या परिणाम होता है गली ऐस का मखदब प्राइंजा आजब आजब चले आजब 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 अजेवा लड्डू अम्मा के लिए बनाये होंगे तो क्या होगा? गंजूस अम्मा के एक लड्डू तो खाई सकता हूँ अम्मा के एक लूडू व… । जडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडड हुँँुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुु नहीं चाहती थे बता रहो मैं हाँ ने अम्मा हमने नहीं किया ये लटू तो गुंडपा के गुरू महार्शी विद्याधर के लिए विशेश तोर पर बनाये गए थे आप लोगो खाने के लिए नहीं थे वो गुंडपा का भोजन छीन कर खा जाते है ना इसे खाने के परचाब नहीं खा पाएंगे रे नहीं ऐसा मत करना कहीं इसके गुरू ने इसे गुरू कुल से निश्कासित कर दिया तो क्या बोलकर निश्कासित करेंगे क्या आपको लगता है कि महार्शी विद्यधर ये स्विकार करेंगे कि हाँ मैंने गुंडपा का बोजन चीन कर खाया और उसमें मिर्ची डाली हुए थी देखा अम्मा भी कह रही है कि उचित है नहीं नहीं मुझे तो यह अनुचित लग रहा है हाँ हाँ यह अनुचित है दपा यह लट्टू अपने गुरू को अवश्य देना शार्दा की मेहनत पर पानी मत फ्यर देना खाकसार को शरीफा कहते हैं दो दिन के बाद यह मनी भाब बनकर हवा में उड़ जाएगी और उसी के साथ उड़ जाएंगे कृष्ण देवराय के खोश ते लो पोटे दास अपने अपने अग्रदे के कानों पर पठ्टी क्यों वांदी है यह कर गिया तुमने अब भुक तो अब भुकतो अब उझाच कुद्रिदाश अरे कैसा दूस्ट पर दाए ये क्या बोल रहो तुम अब भुक्तो तुम भी ये तुम यहीं आ रहा करने का यही तरीका है तुम को छमा कर दीजिए बुद्धिधास जी चांथ बुद्धिधास शांथ अब समझ में आया, बुद्धिदास जी के कानों पे कपड़ा क्यों बांधा था मैंने चलो बुद्धिदास, चलते हैं कमाल है, गधे को गधा कहो तो चिड़ जाता है सारे फूल खराब कर दिये, गधा कहीं का कल तुम्हारी कारण मुझे पूरा दिन, ख्यारी बनाने का कार्य करना पड़ा इसका प्रतिशोद मैं तुमसे शीगर लूँगा जनाम गुरू जी जनाम गुरू गुरू भई क्या मुझे एक ही कारे के लिए प्रतिदिन परिश्रम करना पड़ेगा युद्वीर नहीं गुरू वर आज मेला बोचन मत लण किजे गुलू अजू मुझे अतीप प्रिये है गुलू जी आज आप मेला बोचन मत लान के जे आज तो मैं इसे अवश्यक होंगा तुमने पूर्व कभी आपत्ति नहीं जताई तो आज आपत्ति यो जता रहे हो पूर्व कभी चालताने बोचन में भलबलकल मिल्ची भी तो नहीं दाली थी ना गुंडप्पा तुम्हें अध्यन करने की बहुत लालसा है ना आज आज में तुम्हें नहीं रोकूंगा अपे तु मैं आज तुझे पढ़ा पढ़ा के तेरी दुर्गती करतूंगा महाराज कृष्ण देवराय की जय महाराज आपको जो कुछ भी बुलना हो हमें संकेत दे दीजेगा हम सब समझ जाएंके उसकी आवश्रिकता नहीं होगी मामंद्री जी महाराज का कंट ठीक हो गया मामंद्री जी दर्बार की कारवई आरम की जाएं जो आग्या महाराज महाराज चंदरपूर राज्य का एक राजदूत यहां उपस्तित हुआ वो आपके समक्षाने की अनुमति चाहता है अनुमति है महाराज अनुमति है अनुमति है झाल हुआ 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 हुआ